नमस्कार दोस्तों, भारत की राजधानी Delhi Me आए दिन कोई ना कोई बलात्कार की घटना देखने और सुनने को मिलती है। ताज्जुब की बात यह है कि ये घटनाएं देश की राजधानी में होती हैं, जबकि राज्य की सारी कानून व्यवस्था केंद्र सरकार के पास है, जो पूर्ण बहुमत में है। इतनी गंभीर और दर्दनाक घटना पर भी देश की बड़ी मीडिया हाउस एकदम से चुप है। बस सोशल मीडिया पर ही जो है आवाज़ बुलंद है। ये घटना है 26 और 27 अगस्त की रात की। दिल्ली संगम विहार की साबिया को दिल्ली से फरीदाबाद ले जाकर उसके साथ में रेप किया गया और बर्बरतापूर्वक उसकी हत्या कर दी गई। Sabiya Saifi Delhi civil defence में काम करती थी। इस केस में काफ़ी चौंकाने वाली बातें सामने आ रही है। इसमें आश्चर्यजनक रूप से एक व्यक्ति ने सरेंडर तो किया है, लेकिन जिस तरह से वो आरोपी सारे आरोप अपने ऊपर ले रहा है, वो शक के घेरे में है। वो जानबूझकर केस को गुमराह कर रहा है, क्योंकि इतनी बड़ी वारदात को कोई भी अकेला व्यक्ति अंजाम दे ही नहीं सकता है। पुलिस ने आरोपी को भले ही अरेस्ट कर लिया हो, लेकिन परिवार भी इस जांच से संतुष्ट नहीं है। इस पूरे केस में सिविल डिफेंस के अफसरों पर भी गंभीर सवाल उठ रहे हैं। दिल्ली के संगम विहार की साबिया सिविल डिफेंस में काम करती थी। सवाल ये उठता है कि सिविल डिफेंस में काम करते हुए उसे फरीदाबाद के सूरजकुंड पाली रोड पर क्यों ले जाया गया? फरीदाबाद के सूरजकुंड पर साबिया को किसने भेजा और कौन ले गया? इस सिलसिले में एक ऑडियो टेप भी वायरल हुई है, जिसमें साबिया का साथी कर्मचारी बता रहा है कि मेहर सर के पूछताछ के सिलसिले में साबिया को लेकर गए हैं। इससे ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि साबिया ने सिविल डिफेंस में ऐसा कुछ देख लिया था जो बाहर आने पर कई बड़े अफसरों पर गाज गिर सकती थी, और उसी राज को छिपाने के लिए पहले साबिया को फरीदाबाद ले जाया गया और वहां उसकी रेप के बाद में हत्या कर दी, ताकि सारा मामला जो है रेप केस का बने। इस पूरे केस पर सिविल डिफेंस का कोई भी बड़ा अधिकारी मुंह नहीं खोल रहा है और सबसे ज़्यादा शक की बात यही है। साबिया हिंदू थी या मुसलमान, ये मुझे नहीं पता, लेकिन वो एक लड़की थी और इस देश की बेटी थी। बलात्कार शब्द अपने आप में काफ़ी डराने वाला है, लेकिन उस लड़की ने ये सब झेला था। बहुत क्रूरता से उसकी हत्या की गई। उसके चेहरे और सीने पर चाकू से कई वार किए गए थे। उसकी ब्रेस्ट पूरी तरह से काट के अलग फेंक दी गई थी। ये मामला एक बेहद ही क्रूर मामला है। इस पूरे मुद्दे पर केंद्र सरकार और मीडिया को चुप नहीं बैठना चाहिए, वरना इनकी चुप्पी एक दिन इस सरकार को ही ले डूबेगी।